असलाम लेकुम वीवर्स कैसे हैं आप अधुकेशन अकेटमी से मैं हूँ सबजने आपको मालूम है कि इस चैनल पर हम आपके फाइदे के लिए बहुत वीडियोज अपलोड कर रहे हैं और जिससे आपको बहुत ववाइद हासल भी हो रहे हैं जिसका अंदाजा हमको आपके कमेंट से चल रहा है आज हम एक एहम और बहुत ही लाजवाब नुस्खा लेकर आए हैं जो कि आपको एक दो नहीं बलके सतर से ज़्यादा बिमारियों से निजाद दिलाएगा जी हां बिलकुल ये सच है कि एक ही नुस्खा से आपकी बहुत सारी बिमारियां हल हो जाएंगे और वो नुस्खा बिलकुल भी केमिकल वाला नहीं हैं बहुत ही असान बहुत ही मुझरिब नुस्खा हम आपके लिए लेकर आए हैं अगर आपको इसे फाइदा होगा तो हम ये नुस्खा स्टार्ट करते हैं इसके लिए आपने लेनी हैं पचास कराम कलौनजी कलौनजी बहुत ही भेटरीन अल्ला ताला की तरफ से एक तफ़ा है और हुदूर्स ने भी इसे मुझर बिमारियों के लाज के लिए फ्रेकमेंट किया है तो हम ले लेंगे पचास कराम कलोंची और बिल्कुल उसी मुनास्पत से उतने ही वजनगा हमने लेना है इस पगोल इस पगोल की भूसी और इन दोनों को मिला लेना है इसके साथ इसमें मिलाना है हमने 100 गराम खालिस शहत कोशिश वीजिएगा कि छोटी मक्षी का शहत हमें मिल जाए क्योंकि वो ज्यादा मुफीद होता है हमने इन तीनों चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लेना है तो ये एक माजून की शकल में आ जाएगा रिपीट कर दूँ पच्चास कराम कलोंची और इसी मुनास्प से पच्चास कराम इस पगोल का च्छेका या भूसा और इसके साथ सो गराम शहत तीनों चीज़ों को मिला कर माजून बना लेंगे और इस माजून को आपने सुभा और शाम को इस्तमाल करना है सुभा नहार मूँ और शाम को यानि असर के टाइम क्यूंकि इस वक्त भी हमारा मैदा खाली होता है तो आपने एक चमच सुभा नहार मूँ और एक चमच असर के वक्त जब आप नहार मूँ होंगे मैदा आपका खाली होगा तो एक चमच इस माजून का इस्तमाल करना है तो यकीन मानिए कि हमारी बहुत सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी गैस का मसला, कब्स का मसला, इसके इलावा मैदी का अलसर, जोडों का दर्द, बालों का वक्त से पहले सफेद हो जाना और अनगिनक बिमारियां हमारी इस नस्ख़े से दूर हो जाएंगे तो अल्ला का नाम लेकर इस नस्ख़े को बनाएए और इस्तमाल करना शुरू कीजिए हर एक चीज यूस करने से पहले जो हमारा सबसे अवलीन काम होता है वो होता है अल्ला पर भरोसा कोई भी वजीफ़ा हम कर रहे हैं कोई भी हम दवाई खा रहे हैं या कोई भी टोटका इस्तमाल कर रहे हैं तो अल्ला पर भरोसा रखिए कि अल्ला ताला इस नस्ख़े की वज़ा से आपकी प्रॉब्लम दूर करेगा ये मैं सोचिए कि हमने दवाई खाई है हम ठीक हो जाएंगे बलकि इसके साथ अल्लह ताला पर भरोसा रखना है कि बीमारी देने वाली जात भी अल्लह ताला की है और इंशाला इंशाला वो ही हमें इस बीमारी से निजात भी दिलाएगा तो आपने पूरे यकिन के साथ ये नुस्खा इस्तमाल करना है और इसके साथ किसी किसम की टेंशन आपने नहीं लेनी क्यूंकि इसमें हमने नेचरल चीज़ें इस्तमाल की हैं और अगर शेहद है तो शेहद यूस करना शुगर के मरीजों के लिए भी बेहतर होता है अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक और शेहर कीजिए और अगर हमारा चैनल अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब कर लीजए और इसके साथ ही बैल के आइकन को भी प्रेस कर दीचे ताकि हमारी अपलोड की जाने वाली हर नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सकें तो मिलते हैं इस तरह की और मज़ीद वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज अल्ला आपका और हमारा हामियो नासिर रहे